अक्सर आपने पाइलेट्स को पाइलेट्स की यूनिफॉर्म के साथ साथ एक स्पेशल ट्राउजर्स में देखा होगा जिसमें एक पॉकेट बनी होती है मैं बात कर रहा हूँ जी सूट्स की यह जी सूट्स होते क्या है चलिए समझते है नॉर्मल सर्फिस पे जो फोर्स लग रही है वो वन जी की फोर्स लग रही है यानि कि वन जी की फोर्स पे आपका हाट ब्लड को पंप कर रहा है ब्रेन तक यही वन जी फोर्स जब करते हैं या सोटी उडाते हैं हावाई जाज तेजी तेजी उडाते हैं ऐरोबैक्स तो यह वन जी फोर्स नाइन जी हो जाती है और नाइन जी फोर्स पे हाट को बढ़ा मुश्किल हो जाता है ब्लड को पंप करना और ब्रेन तक पहुचाना उस केस में यह G-suit काम करता है ज तो G-Suit में air भर दी जाती है ताकि blood body के नीचे वाले part पे खटा ना हो और यह blood easily pilots के brain तक पहुचे अगर यह G-Suit नहीं होगा तो loss of consciousness होगा और crash होने के chances होगे इसलिए aspirants G-Suits is must for pilots जो G-Suit की में बात कर रहा हूँ यह special कपड़े से बनता है जो fire resistant होता है heat resistant होता और कहीं न कहीं pilots को यह safe रखता है aspirants G-Suits pilot overalls के उपर पहने जाते हैं या कभी-कभी अंदर भी पहने जाते हैं और इसमें जो pocket बनी होती है उसके अंदर air भरी जाती है यह air machine से भरी जाती है ताकि blood नीचे यानि की lower part of the body में blood इखटा ना हो इस यह basic science है कि भाई अगर अगर आप रसी कस के बान दोगे तो blood flow नहीं होगा उसी प्रकार से यह जब fool जाता है तो blood flow नीचे नहीं होता ताकि brain cells को proper oxygen मिलती रहे और proper pilot conscious रहे 1960s 1970s में भारतिय वाई उसेना के pilots को बहुत problem होती थी because of loss of consciousness जी इसे technical terms में LOC भी बोलते है line of control नहीं loss of consciousness अब loss of consciousness दूर करने के लिए यह simple fundamental का G-suit works very very well और आज हर तरीके के pilots जो भारतिय वाई उसेना में serve कर रहे हैं उनको G-suit दिया जाता है आशा करता हूँ कि आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो अगर आप भी ऐसी exciting videos के बारे में और भारतिय फॉज के बारे में जानना चाहते हैं तो इस channel को subscribe करें और साथ ही अगर आपका सपना फॉज में commissioned officer बनने का है तो सन 2003 से लेट विंग कमांडर अनूप महरोतरा जी ने त्रिशूल डिफेंस अकैडमी की स्थापना की थी जिसको आज mentors आज फॉज के विभिन अलग-अलग retired officers mentor कर रहे हैं और सबका उपदेश एक है कि सेना को अधिकारी त्रिशूल देगा अगर आपका सपना भी commissioned officer बनने का है तो आज ही त्रिशूल डिफेंस अकैडमी जॉइन करें हमारे offline centers इलाबाद, राची, दहरादून और दिल्ली में हैं अब डिफेंस exam crack करना हुआ और भी असान त्रिशूल डिफेंस अकैडमी लेकर आए हैं बिल्कुल ही advanced learning app तो आज ही join करें और start करें अपनी online classes